Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ एंगल। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि सभी न्यू वीडियोस की अपडेट आपको टाइम पे मिल सके। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए एंगल किसे कहते हैं। When two rays have common end point they form an angle. जब टू रेज आके एक कॉमन एंड पॉइंट पे ज्वाइन होती हैं तो वो एंगल फॉर्म करती हैं। यहाँ पे देखिए ए बी सी बी, ये टू रेज हैं और ये बी पॉइंट पे आके ज्वाइन कर रही हैं, मींस बी इन दोनों रेज का कॉमन एंड पॉइंट है। तो जब दो रेज एक कॉमन एंड पॉइंट पे ज्वाइन करती हैं तो वहाँ पे एंगल फॉर्म होता है। The two rays forming an angle are called arms of the angle. दो रेज जब एक एंगल फॉर्म करती हैं तो उन रेज को क्या बोलते हैं? Arms of the angle. The common end point is called vertex. जब दो रेज आके एक कॉमन एंड पॉइंट पे मिलती हैं और वहाँ पे एंगल फॉर्म होता है तो उस एंड पॉइंट को क्या बोलते हैं? उस एंड पॉइंट को बोलते हैं vertex. We measure angles in degree. So angle की यूनिट क्या होती है? डिग्री। angles को हमेशा डिग्री में मेजर किया जाता है। We use protractor to measure an angle. Angle को मेजर करने के लिए हम एक डिवाइस का यूज करते हैं, उस डिवाइस को क्या बोलते हैं? प्रोटेक्टर। आपको ये भी पता होना चाहिए कि ज़ीरो डिग्री से लेके थ्री सिक्सटी डिग्री तक के जो angles है वो कहाँ लाई करते हैं, तभी आप टाइप ऑफ एंगल इजीली समझ पाएंगे। तो देखिए, जब टू रेज एकदम स्ट्रेट एक दूसरे को क्रॉस करती हैं, सो जब एक रे एकदम स्ट्रेट राइट हैंड साइड होगी तो वहाँ पे ज़ीरो डिग्री होगा। उसके बाद जब एक रे अपवर्ड वर्टिकली एकदम स्ट्रेट होगी तो वहाँ पे नाइन्टी डिग्री होगा। Then जब एक रे एकदम स्ट्रेट लेफ्ट हैंड साइड होगी, मीन्स हॉरिजॉन्टली होगी, तो वहाँ पे वन एटी डिग्री होगा। और जब एक रे डाउनवर्ड एकदम स्ट्रेट होगी, ओके, वहाँ पे टू सेवेंटी डिग्री होगा। और जब ये रे वापस यहाँ पे चली जाएगी ज़ीरो डिग्री से होती हुई इस तरफ एकदम स्ट्रेट यहाँ राइट हैंड साइड वापस आ जाएगी तो वहाँ पे थ्री सिक्सटी डिग्री होगा। मीन्स यहाँ से शुरू zero degree, ninety degree, one eighty degree, 270 डिग्री और वापस यहीं चले गए तो 360 डिग्री। तो ये कंप्लीट एंगल क्या हुआ? 360 degree. Now we will discuss types of angle. तो सबसे पहले बात करते हैं एक्यूट एंगल। एक्यूट एंगल वो होता है जो ज़ीरो डिग्री से बड़ा होगा और 90 डिग्री से छोटा होगा। ज़ीरो डिग्री यहाँ हो गया, एकदम स्ट्रेट जब हॉरिजॉन्टल लाइन होगी और एकदम स्ट्रेट वर्टिकल लाइन होती है वहाँ पे 90 डिग्री होता है। तो ज़ीरो और 90 डिग्री के बीच में जो भी एंगल होते हैं वो एक्यूट एंगल होते हैं। Next right angle. Right angle वो होता है जो 90 डिग्री फॉर्म करता है, ओके, जिसकी मेजरमेंट 90 डिग्री होगी वो राइट एंगल बोला जाएगा। Then obtuse angle. Obtuse angle वो होता है जो 90 डिग्री से बड़ा होता है लेकिन 180 डिग्री से छोटा होता है। 180 डिग्री यहाँ होएगा, ओके, और 90 डिग्री एकदम स्ट्रेट यहाँ होता है, ठीक है। तो ये जो एंगल है देखिए ये 90 डिग्री से तो बड़ा है लेकिन 180 डिग्री से छोटा है। So this type of angles are called obtuse angle. Straight angle. Straight angle वो होता है जिसकी मेजरमेंट 180 डिग्री होती है। यहाँ पे 0 डिग्री होता है और यहाँ पे 180 डिग्री होता है। सो, जब एक ये स्ट्रेट लाइन फॉर्म होती है तो यहाँ से लेके यहाँ तक 180 डिग्री एंगल होता है। उसके बाद रिफ्लेक्स एंगल। रिफ्लेक्स एंगल उसे कहते हैं जो 180 डिग्री से बड़ा होता है लेकिन 360 डिग्री से छोटा होता है। यहाँ 0 डिग्री है, एकदम स्ट्रेट यहाँ पे 90 डिग्री है और यहाँ पे 180 डिग्री है। सो ये जो एंगल है ये 180 डिग्री से तो बड़ा है लेकिन 360 यहाँ पे आएगा ना वापस, और 360 से छोटा है। तो इस टाइप के angles को बोलते हैं रिफ्लेक्स एंगल। सो ये थी आज की वीडियो। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगेगी। Thanks for watching.